हलो फ्रेंट्स मैसल शाहिद से यह दन आम दा ओनर ऑफ जीस्टी सेवा केंद्र डॉट इन कल थर्टीएथ मार्स टूटाउजन ट्वेंटी को एक सर्कुलर आया मिनिस्ट्री और कॉर्परेट अफैर्स है जिसमें उन्होंने एक सर्कुलर में फ्रेश स्टाट स्कीम लेकर आया है वह सर्कुलर जो है उसकी डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक बेज दूँँ और वह उदर पे आप देख लेंगे फ्रेश स्टाट स्कीम यह है कि अच्छल में अब इन्होंने यह स्कीम लेकर आई है ऐसी स्कीम यह मिनिस्ट्री और कॉर्परेट अफैर्स काफी लेकर आती है सारी चीजों में कि इन केस आपके कुछ पैंडिंग रिटर्न्स है कुई डॉक्यमेंट्स आपने अप्लोड नहीं है आपका आरोसी कंप्लाइंस कंप्लीट नहीं है अप टू डेट नहीं है तो कुछ पीरेट के लिए वह स्कीम रन करते है जिसमें आपको नॉमल जो फीस होती है आरोसी की वही फीस पेमेंट्स करना है और जो इंटरैस्स पेनल्टी कियोंकि आप आरोसी का वटन डेड़ जैसे लेट होता है तो 100 पर डेड़ की पैनल्टी चणनने लग जाती है अगर कुछ फिर उस पर इंटरैस्स पैनल्टी यस काफी लगने लग जाती है तो फिर से ये स्कीम इन्होंने मिनिस्ट्री और कॉर्पेट अफेर्स के लॉंच किया है जो स्कीम का डूरेशन रहेगा फर्स्ट अप्रेल टू 30 सेप्टेमबर छे मैने के लॉंच किया है जिसमें आपके जितने भी प्रीवियस आरोसी के रिटन्स पैंडिंग है वह आप रिटन्स फाइल कर सकत है नॉर्मल फीस देखे जो बहुत बेस्ट है अभी लेटस में मेरे क्लाइंट के 2016 की उसका रोसी का उसका 2016 से पैंडिंग ता उसकी लाइबिलिटी में चेक कर रहा है तो तो मोर देन टू लैक रूपीज के उपर आ रही थी तो अब यह आपको नॉमिनल जो आरोसी के फीस लगती है वह फीस देखे आप आपके पैंडिंग जितने भी अनलिमिटेड यह के जो कंप्लाइंस पैंडिंग है कंपनीज एक नाइंटीन फिफ्टी सिक्स के भी कंपनीज एक 2013 में जो रजिस्टर उनके भी कुछ जो कंप्लाइंस प्रिवियस्ली पैंडिंग आप वह सार स्कीम के क्या-क्या फीचर से जैसी कि मैंने आपको फर्स्ट ही बता कि जितने भी पैंडिंग रिटंस है अनलिमिटेड यह सफ पैंडिंग रिटंस इतने भी आपके है अनलिमिटेड यह मतलब आपके जितने भी पैंडिंग रिटंस अप्टू डेट है अप्टू डेट त कब तक है 1st April to 30th September 2020 तक का इसका duration से अब हाँ यह किस के लिए applicable है all private limited companies all public limited companies और एक और उन्होंने circular लेकर आया तो यह LLPs के लिए भी जो उन्होंने एक circular वो हम लो बाद में discuss करेंगे यह जो circular में जो mention है all private companies और all public companies के लिए applicable है यह circular फिर जैसी मैंने आपको बता है कि normal fees देना है जो ROC की normal fees देना रहता है वही fees देके आप अपने returns file कर सकते हैं और अपने compliance को up to date कर सकते हैं तो काफी interest penalties लगती है फिर no late fees and penalties prosecutions only normal fees payable अब अब देखिए क्या वो रहा है ना कि अगर already आपको 248 की 248 की notice issue हो गई है section 248 की notice अगर आपको issue हो गई है तो आप यह compliance में नहीं आते हैं मतलब आप default or consider already हो चुके हो तो वो यह compliance में नहीं आती है वो scheme वो यह scheme में नहीं आ पाएंगे already जिसकी company strike off हो चुकी है वो इस scheme में नहीं आ सकते already जिसकी company dormant हो चुकी है और वो इस scheme में नहीं आ सकते यह सारी चीज़े है तो मेरा हाल फिला बस इतना है मैं circular जो है उसकी link description में दे दूँआ तो यह video बनाने का यहीं मक्सद है कि अगर आपकी companies है या तो private limited या तो public limited जो भी companies है उसके कुछ complances pending है complances include आपकी directors के kyc अब उन्होंने एक notes मैंने देखा था उदर पर news and updates में भी यह उन्होंने यह news दिया है कि अगर आपका DIR 3 भी pending है अगर आपका directors का kyc भी pending है deactivate हो चुका है या तो pending है आपने नहीं करवाई या तो deactivate हो गया उसको activate करना आपका director identification number तो पहले December तक का 5000 फीस थी फिर उसके बाद अगर कोई December के बाद वह फाइल करेगा तो 10,000 penalty लगता था तो वह penalty भी wave कर दिया है मतलब आप यह durations में 1st April से लेके 30th September तक आप अपना दीन भी activate करवा सकते तो दीन भी activate करवा सकते अपने compliance का पूरे अपनी company के पूरे compliance up to date कर सकते यह scheme के through तो मैं चाहूँ कि सारे जितनी भी pending compliance है जो भी directors है जितने भी उनके कोई भी pending compliance है वो pending compliance इस scheme के through आप लोग update कर लिजे without penalty without interest जो nominal ROC की fees होती है वही fees लगती है बस यही बताना था यह circular में इतना ही था लेकिन बहुत best scheme है क्योंकि बहुत लोगों का बहुत सारे compliance spending है जिनको पता नहीं होता है कि हमको ROC में compliance भी करना रहते हैं जैसे मैंने अपने क्लाइंट का discuss भी किया उसका 2016 से compliance नहीं है जिसको more than 2 lakh rupees के उपर interest penalty आ रही थी तो वह अब यह scheme के through बच जाएगा मतलब उसको nominal fees payments करना nominal payments करके वह सारे अपने compliance complete कर सकते हैं तो यह आप लोग भी अगर आपकी कोई companies है कोई compliance आपके ROC के pending है या तो आपको पता नहीं कि कौन-कौन से compliance होते है तो आप लोग मेंसे contact कर सकते मेरा मेरी details है वो about sections में दी हुई है आप लोग मेंसे contact करके पूछ सकते कि companies को कौन-कौन से compliance लगते हैं और कौन-कौन से compliance आपको pending है वह भी सारी चीज मैं आपको बता दूँँ अगर आपका compliance up to date है या नहीं अगर सारी चीज up to date रहेगी तो वह भी चीज मैं हम लोग आपको guide कर दूँँ आप सारी चीज मैं ऐसलब हो ज्याइगा सब्सक्राइब यहिस के रिटेंच वगेरा फाइल करवाना चाहते नो आप यहिटेंस वगेरा फाइल करवाना चाते तो आप लोग मैंसेra contract करें मैं आपको help करूह किसी भी तरिके के सब्सक्राइब क्या तो बस यहीं पर वीडियो मैं खतम करता हूँ, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीस लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेर करो कि यह स्कीम के बारे में और लोगों को पता चले, और अगर बहुत अच्छा वीडियो लगता है तो प्लीस मेरे चैनल को आपको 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 है, तो इसी तरीके से मैं GST, Income Tax और ROC से रिलेटेड या Financial Compliance से रिलेटेड जो भी चेंजेस होता है, अपने वीडियो में मैं आप लोग तक शेर करता हूँ, तो प्लीस मेरे चैनल को सब्सक्राब करें, बाई, टेक केर